नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel reading lovers पर। दोस्तों आज की जो वीडियो इसमें हम बात करेंगे, ये जो इंडियन नेवी जो है इसके द्वारा हाल ही में जो पंद्रह सौ इकतीस पदों के लिए जो वैकेंसी निकाली गई है, और अगर आप इस वैकेंसी को किस तरह से फिल कर सकते हैं और क्या कुछ इसकी एज लिमिट, क्वालिफिकेशन वगैरह क्या कुछ है, ये सभी देखना चाहते हैं तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। और उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में जो एक घंटे वाले को नहीं इसे जोड़ दबाए, जिससे आपको हमारे आने वाली जो वीडियो उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और दोस्तों वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। तो इस समय जब ये जो इंडियन नेवी है इनकी मेन जो वेबसाइट है हम इस पर हैं, इसे सर्च करके आप इनकी वेबसाइट पर आ सकते हैं या फिर इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप इनकी वेबसाइट पर आ सकते हैं। तो उसके बाद जैसे ही आप इनकी वेबसाइट पर आओगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, जैसे home, advertisement, documents, how to apply, help desk. तो पहले जो है यहाँ पर नोट, जो नोटिफिकेशन जो है इसको देख लेते हैं। तो ये जो एडवर्टाइजमेंट वाला जो ऑप्शन है, जैसे जब इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका नोटिस ये आ जाएगा। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट नोटिस और सारी जो है यहाँ पर इसमें ये बताई गई है। Recruitment of tradesman skill in Indian Navy notification एक स्लैश दो हज़ार बाईस। तो ये या यहाँ पर वेबसाइट ये दी गई है, join Indian navy dot G O V dot in. Tradesman skill के लिए है। General central service group C non gazetted industry pay scale इतना दिया गया है। और उसके बाद यहाँ पर ये आ, पोस्ट जो दी गई है, जैसे इलेक्ट्रिकल फिटर है, प्लेटर इंजन फिटर है, और अलग-अलग जो कैटेगरी है उसके अनुसार है, जैसे S C, S T, O B C. और उसके बाद है categories of disable suitable for jobs with functional requirement. उसके बाद यहाँ पर है हेडक्वार्टर यूनिट वाइज वैकेंसी दी गई है कि कौन से हेडक्वार्टर में कितनी वैकेंसी है। तो ये पोस्ट वैकेंसी सब कुछ डिटेल आप यहाँ पर इसमें देख सकते हैं। तो अलग-अलग जो है पोस्ट के लिए अलग जो है यहाँ पर दिखाई गई है। तो आप अपने अनुसार यहाँ पर अपने इसमें कैटेगरी में वैकेंसी देख सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पर एजुकेश एजुकेशनल एंड अदर क्वालिफिकेशन दी गई है और एज लिमिट जो है यहाँ पर ये रहेगी इसमें अठारह से पच्चीस ईयर की। और ये आप यहाँ पर क्वालिफिकेशन इसमें देख सकते हैं।
और उसके बाद जो यहाँ पर एज जो रिलैक्सेशन है ये भी बताई गई है। एस सी एस टी पाँच की है, ओ बी सी की तीन की है, पी डब्ल्यू डी वाले में यू आर की दस की है, ओ बी सी की तेरह, तो अलग अलग कैटेगरी के अनुसार यहाँ पर ये दिखाई गई है। उसके बाद यहाँ पर सब्जेक्ट दिखाए गए हैं। Skill, the tab is link without recruitment portal, the signal paper जो है यहाँ पर दिखाए गए हैं, part one two three four five. तो उसके बाद सब्जेक्ट है और मैक्सिमम मार्क्स दिखाए गए हैं। उसके बाद ओपनिंग एंड क्लोजिंग डेट यहाँ पर बताई गई है। तो last date of registration closing अट्ठाईस day from opening date of registration. तो आपके जो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन है इक्कीस तारीख से ये शुरू हो गए हैं। उसके बाद यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिखाया गया है। तो ये तो जो है यहाँ पर ये नोटिफिकेशन था। आप साइट पर वापस चलते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। ये जो आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा, name should be same as mention in matric certificate. तो जो दसवीं का जो सर्टिफिकेट है उसमें उसके अनुसार यहाँ पर नाम फिल करना है। उसके बाद यहाँ से डेट ऑफ बर्थ ये फिल करनी है, यहाँ पर ईमेल एड्रेस और यहाँ पर मोबाइल नंबर। और एक और जो महत्वपूर्ण बात यहाँ पर ये कही गई है नोट में, a valid mobile number and email address is mention in annexure for different phases of the recruitment process. It will also be used for further communication with the candidates. Therefore, the mobile number, email address once registered by the candidate cannot be changed during the entire course of the recruitment process. तो जो यहाँ पर मोबाइल नंबर और ये जो यहाँ पर ईमेल आप दोगे वो बाद में चेंज नहीं होगी। अगर चेंज करना चाहोगे तो बाद में दिक्कत आएगी। तो आपने वही ईमेल और मोबाइल नंबर देना है जो आप इसके लिए रखना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ से सेंड ओटीपी कर देना, आपके मोबाइल पे जो है मैसेज आएगा और उसके बाद आगे की जो कार्रवाई है यहाँ से शुरू हो जाएगी। और इस साइट का लिंक जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से भी सीधे आप इनकी वेबसाइट पर आ सकते हैं।
या फिर यहाँ पर भी जो एक ऑप्शन ये दिखाया गया है how to apply. तो जैसे जब हम इसके ऊपर भी क्लिक करेंगे ये भी आपको एक नए पेज पर ही लेकर आएगा। तो यहाँ पर भी इसमें बताया गया कि किस तरीके से आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें देख के भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, कितनी यहाँ पर के बी में फ़ोटो साइज है, क्या कुछ है, सारा इसमें यहाँ पर ये बताया गया है और नीचे उसकी इमेज भी दिखाई गई है। क्लिक ऑन रजिस्टर बटन, यहाँ पर रजिस्टर करना है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ ये वाला पेज है। सेंड ओ टी पी आएगा और उसके बाद ये आप यहाँ पर देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ वगैरह यहाँ पर दी गई है। ये वाला पेज उसके बाद जो है यहाँ पर आएगा। उसके बाद जो है यहाँ से जब ऐसे ओ टी पी आएगा तो यहाँ पर एंट्री ओ टी पी और ये वेरीफाई एंड रजिस्टर। उसके बाद जाए यहाँ से रजिस्टर। उसके बाद आपके ये कैंडिडेट लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा। तो जो भी कुछ रजिस्ट्रेशन वगैरह आएगा तो यहाँ से लॉगिन और once you are first time log in you will be direct to page which say I I am in Indian, yes यहाँ से करना होगा। उसके बाद जो यहाँ पर बेसिक डिटेल वाला पेज आपके सामने आएगा। तो ये सभी डिटेल आपने यहाँ फिल करनी होगी और उसके बाद से save and proceed to next जो है ये जो इस ये कर देना है और सभी कुछ डिटेल भी यहाँ पर भी इसमें बताई गई है। उसके बाद जो आप इस स्टेप पर आ जाओगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं एजुकेशन डिटेल जो है यहाँ पर आपने इसमें फिल करनी है। स्टेप नंबर दो है। तो ये सभी डिटेल आपने यहाँ पर फिल कर देनी है। यहाँ से ये सेव एंड नेक्स्ट वाला जो है ये कर देना है। उसके बाद आपके सामने नया पेज आ जाएगा। तो उसके बाद जो यहाँ पर स्टेप तीन जो है आ जाता है और इसमें आप देख सकते हैं स्टेप तीन additional detail page given below only for यहाँ पर एप्लीकेशन एक्सप्लेन। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर कैटेगरी वगैरह दी गई है, पर्सनल डिसेबिलिटी अगर कोई है कि नहीं, एक्स सर्विसमैन या एम्प्लॉयमेंट गवर्नमेंट सर्विस में है कोई या नहीं है। तो ये फिल करने के बाद एडिट करना चाहते हैं तो एडिट वन करना चाहते हैं, एडिट में कुछ अगर मिस्टेक रह गई तो यहाँ से, नहीं तो फिर यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट वाला ये कर देना है।
तो सारी डिटेल जो है इसमें यहाँ पर ये बता दी गई है किस तरीके से आप यहाँ पर अपना फॉर्म ये फिल कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट चार आ जाता है, यहाँ पर भी इसमें एडिशनल डिटेल या कुछ ये फिल करनी है। तो यहाँ पर अपलोड फ़ोटो और साइन, आप इसमें ये ऊपर देख सकते हैं कितने के बी के फ़ोटो साइन इसमें होने चाहिए। एडिट करना चाहते हैं तो एडिट, नहीं तो सेव नेक्स्ट यहाँ से कर देना है। यहाँ पर इसमें फ़ोटो साइज ये बताया गया है, फ़ोटो साइज यह है यहाँ पर पचास से लेकर सौ के बी के बीच में, जेपीजी फॉर्मेट में आपका ये होना चाहिए। उसके बाद साइन है, ये भी यहाँ पर ये बताए गए हैं जेपीजी फॉर्मेट में हो पचास से सौ के बी के बीच में। और पीडीएफ फाइल फॉर्मेट में ये मांगे गए हैं। Individual file size should not exceed चार सौ K B and should be clear and, तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद आ जाता है नंबर पाँच फाइनल यहाँ पर, और यहाँ पर सेल्फ डिक्लेरेशन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करना होगा। ये आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, यह है सेल्फ डिक्लेरेशन और यह है यहाँ से सबमिट का ऑप्शन। एडिट करना चाहते हैं तो एडिट, नहीं तो यहाँ से सबमिट। और are you sure you would like to submit your application, submit करना चाहते हैं तो यस, नहीं तो कैंसिल। और उसके बाद यहाँ से प्रिंट। तो इस ये जो यहाँ पर सारी प्रक्रिया है जिस तरीके से आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। तो ये जो हाल ही में महत्वपूर्ण अपडेट थी। और दोस्तों अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले इस प्रकार की महत्वपूर्ण अपडेट को पाने के लिए और हमारे साथ अंत बनाने के लिए धन्यवाद।